तो हेलो फ्रेंड्स, Hindustan poultry में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मेरे Poultry farm का दसवां दिन है। आज के वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि Poultry farm में बर्ड्स के लिए जगह किस प्रकार से बढ़ाई जाती हैं, उन्हें कितना स्पेस दिया जाता है, कितने कितने दिनों में स्पेस हमें इंक्रीज़ करना चाहिए, आखिरकार पोल्ट्री में स्पेस का क्या महत्व है और पोल्ट्री के दसवें दिन का आज मैनेजमेंट मैं आपको आगे दिखाऊंगा। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ताकि पोल्ट्री फार्मिंग से रिलेटेड ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे। और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स। तो आज मैनेजमेंट की बात करें तो आज नॉर्मल वाटर और प्री स्टार्टर फीड ही दिया गया है। आज मेडिसिन का यूज़ नहीं किया है। आज थोड़ी बारिश हुई जिसकी वजह से अभी पर्दे मैंने बंद किए थे, अभी थोड़े थोड़े पर्दे खोल रखे हैं ताकि वेंटिलेशन होता रहे। मोर्टलिटी की बात करें तो आज मेरे Chiks में दो मोर्टलिटी हुई है और अभी तक टोटल मोर्टलिटी की बात करें तो छियालीस मोर्टलिटी अभी तक मेरे फार्म में हो चुकी है। ये नंबर थोड़ा सा ज़्यादा है, पर इसका भी एक कारण है जो कि मैं दूसरे वीडियो में आपको बताऊंगा। तो पोल्ट्री के स्पेस की बात करें तो पर स्क्वायर फीट बर्ड को स्पेस देना चाहिए और गर्मी में थोड़ा स्पेस हमें और बढ़ा देना चाहिए। ओवर क्राउडिंग बिल्कुल नहीं होना चाहिए फार्म में, थोड़ा सा स्पेस ज़्यादा देंगे तो बेहतर होगा। ध्यान रखें फार्मर्स कि गर्मी के दिनों में ओवर क्राउडिंग होने से बिल्कुल आपको पोल्ट्री को बचाना है। ये मैनेजमेंट का एक बहुत महत्वपूर्ण अंग है और पोल्ट्री फार्मर्स की सबसे बड़ी ताकत है मैनेजमेंट। जो फार्मर्स अपने फार्म में मैनेजमेंट अच्छे तरीके से करते हैं उनको किसी भी प्रकार के मेडिसिन या फिर किसी भी प्रकार के दवाई वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो फार्मर्स आप देख सकते हैं मैंने अपने फार्म में कितना स्पेस Chiks को दिया हुआ है। तो आइए फार्मर्स, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि अपने फार्म में जगह को कैसे बढ़ाया जाता है। तो सबसे पहले हमें जितने जगह अपने Chiks के लिए बढ़ाना है उतना खाली फर्श पे चूने का छिड़काव करना चाहिए। फिर छिड़के हुए चूने पर हमें लकड़ी का बुरादा या फिर चावल के छिलके का भूसा जो होता है, जो हमारे आसपास एरिया में उपलब्ध हो, उसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं और उसे हमें बिछाना चाहिए उसके ऊपर।
भूसे की मोटाई तीन इंच कम से कम होनी ही चाहिए, ताकि जब भी Chiks बीट करते हैं तो उससे भूसा जल्दी गीला ना हो और रैंकिंग करने में भी आसानी रहती है। अब आप इस वीडियो में पूरा प्रोसेस देखिए कि कैसे भूसे को बिछाया जाता है और उसके जगह को बढ़ा दिया जाता है। हम्म ये स्पेस इंक्रीज का हमारा प्रोसेस जो है अब कंप्लीट हो गया। अब हम पोल्ट्री में फीड देंगे और बचे हुए जगह में Feeder लगाएंगे और जो Drinker ऊपर में लटके हुए हैं उनको उनके पीने के हिसाब से नीचे लटका दिया जाएगा। तो ये देखिए फार्मर्स, बर्ड्स अब कितने फैल फैल के बड़े से जगह में आराम से घूम फिर रहे हैं और अच्छे से फीड खा रहे हैं। तो जगह बढ़ाने का यही एक फ़ायदा होता है कि बर्ड्स हैप्पी माइंड हो जाते हैं और वो अच्छे से फीड खाते हैं, ताकि जिससे उनका ग्रोथ भी अच्छे से होता है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा फ्रेंड्स, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और आपके मन में अगर कोई सवाल हो तो ज़रूर पूछिए कमेंट्स के माध्यम से, और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.